किसानों की स्थिती को सुधारने की इसी महाभियान में देश में तीन करसी कानून लाए गए थे देश के कोने कोने में कोटी कोटी किसानों ने अनेक किसान संगठनों ने इसका स्वागत किया, समर्थन किया मैं आज उन सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ दन्यवाद करना चाहता हूँ हम अपने प्रयासों के बावजूद कुछ किसानों को समझान नहीं पाए भले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोत कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वकुल था साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मांगते हूँ सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायत हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझान नहीं पाएगे आज गुरु नानक देव जी का पवित्र प्रकास परव है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुसी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निरने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है समसत सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुसी कानूनों को रिपील करने की सम्विधानिक प्रक्रिया को पूरा कर देंगे साथियों मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूं आज गुरु परब का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं साथियों आज ही सरकार ने किसी क्षेत्र से जुड़ा एक और अहम फैसला दिया है जीलो बजट खेती यानि प्राक्रूतिक खेतु को बढ़ावा देने के लिए देश की बदलती आवश्यक्ताओं को ध्यान में रखकर क्रॉप पैटर्न को वैज्यानिक तरीके से बदलने के लिए MSP को और अधिक प्रभावी और पारदर से बनाने के लिए ऐसे सभी विश्यों पर भविश्य को ध्यान में रखते हुए निरने लेने के लिए एक कमीटी का गठन किया जाएगा झाल झाल 1 4 कि मीट कि में तरीके से लिए यह कि में रहाएगं कि में रहाएगा जब फब प्याथ यह कि मुद बनाई यह झाल झाल